इस booklet में यहां तक हमारा हो गया था AC circuit containing resistance only देखो हम क्या करेंगे हम एक circuit के अंदर capital R resistance लगाएंगे हम एक circuit के अंदर capital R resistance लगाएंगे capital R की जो resistance है उसमें हम EMF apply करेंगे E is E not sin omega t यानि के alternating तो capital R resistance में हम alternating EMF apply करेंगे E is E not sin omega t और हम यह देखेंगे कि इस EMF की value को लगाने के बाद इस resistor में current कितना पास हो रहा है मतलब अगर EMF इसमें अपने value को क्या कर रहे है चेंज तो हम यह देखेंगे कि current की value इसमें कैसे पास होगी कि current की value कैसे change होगी यह मेरा पहला पास है आज हम यह discuss करेंगे आपको कि उसमें क्या problem में आता है मैं कैसे बोले की E is E not sin omega t I is I not sin omega t तो पता है यह currents or voltages sign function को follow करते हुए E is E not sin omega t और I is I not sin omega t की value follow करेंगे फिर मैंने क्या कहा कि R को हटा दिया मैंने और थोड़ी देर के बाद हम discuss करेंगे आज के lecture में कि सिर्फ इंड़क्टर लगा होगा इंड़क्टर के साथ मैंने apply किया E is E not sin omega t जब मैंने इंड़क्टर के साथ E is E not sin omega t अपलाएगा अब मैं यह चेक करना चाहता हूँ कि इंड़क्टर में कितना current जाएगा आपको कि उसमें क्या problem है E is E not sin omega t नहीं जाएगा वो इसलिए नहीं ऐसा जाएगा क्योंकि इंड़क्टर में जब changing current alternating current चाहेंगे यह alternating EMF आप अपलाए करोगे जो कि हर वक्त time के साथ क्या कर दिया अपनी value को change तो inductor क्या करेगा आपकी जो EMF है changing EMF है उसको क्या करेगा oppose वो self induction शो करेगा और self induction से वो आपकी increasing या decreasing EMF को oppose करेगा अब opposition के चकर में जो current आना चाहिए था यानि कि आपकी EMF को opposition का मतलब है resistance offer करेगा तो जितना current आना चाहिए था inductor में उतना आनी पाएगा change हो के आएगा मैं देखना चाहता हूँ कि अगर EMF का waveform यानि कि EMF ऐसे change हो रही है time के साथ जो मैं इसको दे रहा हूँ मैं देखना चाहता हूँ कि current और time का graph फिर क्या बनेगा जब मैं इस EMF को किसमे apply करूंगा cross inductor apply करूंगा ठीक तो यह वैसा नहीं होगा जैसे standard होता है कुछ change हो के आएगा वो क्या हो के आएगा यह हमारा आज का काम है और क्यों change हो के आएगा because inductor क्या करेगा oppose करेगा तो हमारा current कुछ ना कुछ factor से change होगा ही होगा फिर हम क्या करेंगे फिर हम आज के lecture में एक capacitor लगाएंगे कीरा capacitor अप्लाइगे कीरा capacitor अप्लाइगे साथ capacitor लग गया अग फिर से इज E0 sin omega t apply करेंगे और देखेंगे की capacitor के अंदर कितना current पास कर गया कोई बोला sir capacitor में current कैसे पास कर सकता है मैंने का क्यों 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 आपने current electricity में समझाया था कि जो यह कैपैस्टर है वो current को पास नहीं होने देता मैंने थो DC current को पास नहीं होने देता AC पास होने देता है वोला आपको कैसे पता लगता है कि भी DC होता अशी नहीं होता तो मैंने का देखा बेख करंट I is always equal to what? DQ by DT जब आप DC बैटरी लगाते हो, तो प्लेट्स के ऊपर एक पॉजिटिव चार्ज एक नेगटिव चार्ज और थोड़ी देर के ऊपर वो चार्ज क्या जाता है? मैकसिमम, उसके ऊपर उसके ऊपर अचार्ज उसके ऊपर एक पाता थो थोड़ी देर जब तक वो मैकसिमम नहीं होता तब तक तो смож 시faiteगा क्या जाता है? 0, क्योंकि constant के differentiation क्या होती है, 0, अब जब charge maximum हो गया, तो current भी 0 हो गया, तो DC current एक time के बाद, capacitor के अंदर move नहीं कर पाएगा, को doubt इसमें, ठीक है, लेकिन AC current, AC current जो है, अब चेक कर सकते हो, I is equal to DQ by DT, चार्ज की value AC में क्या होगी, चेंज, बोला कैसे, मैंने का देख, capacitor की plates है, जब alternating current आएगा, अपनी value को चेंज कर रहा है, तो माल लो, यह plate positive और यह plate negative है, और positive plate का positive charge बढ़ता चाह रहा है, और negative plate का negative charge बढ़ता चाह रहा है, क्योंकि current बढ़ता चाह रहा है, यह MF बढ़ता चाह रही है, फिर maximum हो गया, फिर current पीछे से कम हो रहा है, तो यह charges कम होते जाएगा, और zero हो जाएगा, फिर current अपनी direction चेंज करेगा, अब यह plate positive थी, अब थोड़ी दिर में यह plate positive हो जाएगा, और यह plate negative, चार्ज रिवर्स हो जाएगे, एलेक्टरी फिल्ड रिवर्स हो जाएगा, चार्ज हर वक्त ब्लेट्स में क्या होता चाहेगा, चेंज, और जब चार्ज हर वक्त चेंज होगा, तो current जो है वो कभी zero इसमें नहीं होगा, को doubt इसमें, पॉइंट समझ में यहां तक, तो AC current कैपेस्टर की plates में से पास होता है, फिर दूसरा question एक student ने पूछा, कि कैपेस्टर की plates के पीच में तो vacuum है, हवा है, हवा में current कैसे चला गया, को ट्रेवल करने के लिए तो तार चाहिए थी, वायर चाहिए थी, वायर तो थी नहीं, बाइ इंडक्शन, अब चेक करो, जब एक कैपेस्टर होगा, और एक AC सप्लाय होगी, तो यह पॉस्टिव यह नेगटिव होगा, तो क्या होगा, यहां पर एलेक्ट्रिक फील्ड हो यह स्टड़ी करते हैं, कि कैसे अल्टरनेटिंग करेंट्स आगे चले जाते हैं, जबकि बीच में गाप है, गाप में कैसे ट्रेवल कर गया, इंदी फॉर्म ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, प्लिय रहा तक, तो अभी इसके उपर इसक्शन नहीं है, तो मैं यह देखना चाह करेंगे R, L, और C, तीनों को सीरीज में लगा देंगे, इसको बोलते हैं LCR circuit, और फिर हम देखेंगे कि अगर मैंने EMF अप्लाई की E0 sin omega t, हम देखेंगे तीनों मेंसे जब current जाएगा, तो current की waveform कैसी होगी, उसकी question कैसी होगी, तो आज का lecture यह चार टॉपिक्स के ऊपर है, clear है यहां तक, ठीक, तो क्या करने वाले हैं समझ में आ रहे हैं, तो सबसे पहले start करेंगे AC circuit containing only resistance, AC circuit containing only resistance, right, AC circuit containing only resistance के अंदर, let us suppose, मैंने यहां पर EMF अप्लाई की E0 sin omega t, तो मैंने E0 sin omega t अप्लाई की, तो मैंने यह देखा कि current की value क्या होगी, EMF by resistance, देखो, E0 sin omega t को R से डिवाइड करेंगे, तो क्या हैगा, current, अब current अगर maximum करना है, तो sin theta की value क्या होनी चाहिए, 1, 1, क्योंकि sin theta जब 1 होगा, तो current क्या होगा, maximum, तो उसकेस में I0 हो जाएगा, तो I0 की value क्या हैगी, E0 by R, तो यहनि की E0 by R को मैं, जब sin theta को 1 put करूँगा, तो E0 by R कैन बी रिप्रेंट इप्रेंट करूँगा, I0, तो I is equal to I0 sin omega t, तो मैं आपको होगे तो वही current आगया, कि अगर EMF की value, अगर EMF की value हम apply करते हैं कितनी, E0 into sin omega t, तो current की value is equal to I0 into sin omega t, यह equation current follow करेगा, यह आपको पता होना चाहिए, अब दूसरी चीज़, अगर आपको थोड़ा सा भी SHM और periodic motions याद हो plus 1 की, तो हम ऐसा किया करते थे, किसी भी periodic motion को compare किया करते थे with the uniform circular motion, जैसे y is equal to A into sin omega t, हम displacement, किसी भी periodic motion के displacement A for amplitude को इस तरीके से represent करते थे, और हम इस equation को एक uniform circular motion से compare करते थे, तो uniform circular motion में बोलते थे, कि let us suppose यह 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 A है, और यह क्या है, omega t, हम बोलते थे, यह जो angle इसको circle के center पर बनाया करते है, और इसको angle नहीं बोलते है, इसको हम physics में क्या बोलते है, phase, तो इस omega t is known as phase, clear रहा है तक, तो angle नहीं बोलना, आपने बोलना, यह displacement का phase है, ऐसी, आप अपनी EMF को भी, क्योंकि EMF ही periodically अपनी value को क्या कर रही है, change, तो आप ऐसा कर सकते हो, कि आप इस equation को circle से compare करते हुए, EMF को एक vector का form दो, वैसे EMF vector होता नहीं, पर जब हम circles में phases draw करते हैं, तो हम माल नेते हैं कि EMF is a vector, तो EMF ने किसी भी instant पर angle कितना बनाया हुआ है, यहां पर omega t, तो EMF का angle is omega t, हम बोलते हैं, EMF का phase कितना है, तो आप क्या पूलेंगे, omega t, तो EMF का phase is omega t, उसी तरीके से, अगर current को represent करना हो, current को, तो circular motion में अगर current का एक vector draw किया जाए, this is current vector, जबकि current vector नहीं, पर हम electrical engineering में, जब अब आप जाओगे कि कोई अगर student branch लेता है, उसमें आप यह देखोगे, कि बहुत complex circuits को, जो electrical बहुत complex circuits हैं, उन complex circuits को, EMF और current को vector मानते हुए, phasor इस diagram को phases के diagram या फिर phasor diagram बोलते हैं, तो phasor diagram से बहुत easily solve किया जा सकते हैं, आज मैं करके भी तिखाऊंगा ऐसे, तो normally कई लोग पूछते हैं, sir, current कब से vector हो गया, EMF कब से vector हो गया, but for convenience, हम जब circle किसाथ compare गरते हैं, उसको vector मान लेते हैं, और फिर current का phase यहां पर क्या draw किया, मैंने, omega t. क्या यह point clear है आँ तक, तो EMF का angle भी, omega t किसी भी instant पे, और current का angle भी, omega t किसी भी instant पे. तो हम बोलेंगे, कि EMF का phase कितना है, omega t. current का phase कितना है, omega t. तो अब यह बताओ, कि अगर suppose करो, resistance के अंदर, किसी भी resistance के अंदर, अगर EMF के एकोल है, current इसके एकोल है, दोनों का phase exactly same है, दोनों का phase same है, phase same का मतलब, कि अगर मैं एक ही circle के अंदर इनको represent करूँ, और यह कहूँ कि यह मेरा EMF vector है, किसी भी instant पर इसका angle omega t है, तो यह मेरा current का vector है, क्योंकि यह EMF है, यही current है, एक ही diagram के अंदर दोनों चीज़े हैं, तो current का angle भी उस time पे क्या होगा? omega t. तो एक ही circle में draw कर देते हैं, EMF भी और current भी, तो इसको बोलता है, drawing the phasor diagram, तो मैं phasor draw कर रहा हूँ, phasor का मतलब, phases पता लग रहे हैं, कि current और EMF are always in same phase, same phase का मतलब, कि जितना जो इसका angle होगा, इसका angle भी exactly same ही होगा, तो they are in same phase, point number one clear है, या फिर ऐसे बोलो, इनका phase का difference क्या होगा, zero, क्योंकि जो उस ऊपर EMF का phase है, वही current का phase है, और EMF and current का phase क्योंकि same है, तो phase difference इन में क्या होगा, zero. क्या यह point clear है यह तक? ठीक, तो इसके अंदर, जब मैंने graph plot किया, किसीने का sir, यह mathematically समझ में आ गया, graphically कैसे समझेंगे, देखो graphically अब ऐसे समझाने आपको, graphically यह समझाने, कि अगर आप एक waveform बनाए, EMF का और time का, तो EMF, sign function follow कर रहा है, यह waveform है, EMF, sign function follow कर रहा है, तो यह waveform है, EMF का, क्योंकि sign को ऐसे ही represent करते है math में, और current भी sign function represent कर रहा है, तो current को भी आप ऐसे draw कर सकते हैं, लेकिन इनका यह starting और ending और यह वला point होगा, वो current का और EMF का exactly क्या होगा? Save. कोई कहता, sir, इसकी value ज्यादा लग रही है, इसकी value मुझे कम लग रही है, वो इसलिए कम लग रही है, क्योंकि E क्या होता है, अगर R greater than 1 है, तो current into resistance EMF तो current से बड़ा ही बनेगा, और otherwise जरूरी नहीं है, current उपर भी आ सकता है, EMF मीचे भी आ सकता है, हम values की बात नहीं कर रहे हैं, हम phases की बात कर रहे हैं, जैसे maths में यह angle 0 होता है, यह pi होता है और यह 2pi होता है, तो मतलब अगर EMF ने pi angle cover किया, तो current ने भी pi angle ही cover किया, तो phase जोनों के exactly same है, तो यह point समझ में आ रहे है, diagram समझ में आ रहे है, यह EMF का graph है, और यह current का graph है, पहला point, दूसरा point, अब phasor अगर हम इसका draw करते हैं, तो अगर फेजर के अंदर क्या draw करना है, फेजर के अंदर आप यह draw कर सकते हो, इसको देखो सिर्फ, सिर्फ, सर्कल दूर करने की जुरुदत नी है, सब arrow arrow draw कर दो, तो अगर यह EMF का vector है, जिसने अंगल किसी भी instant पर क्या मनाया, omega t, तो यह current का vector है, जिसने अंगल कितना मनाया, omega t, तो EMF और current का angle हमेशा क्या रहेगा, same, तो आप यह जो value होगी, वो किसी भी instant पर current की value होगी, तो instantaneous current को कैसे represent करते है, I0 sin omega t, और यह किसी भी instant पर EMF की value होगी, E0 sin omega t, आप नहीं भी लिखोगे, तो भी कोई बात नहीं, phase important है, phase आपको क्या draw करने है exactly, same, तो इसमें result आएगा, EMF and current are in same phase, बेला result clear है, दूसरा result, AC circuit containing inductance only, गो यह important है, inductance यह तीनों expression जो अगले करने जा रहे हैं, बहुत जज़ा important है, क्योंकि AC का base यहीं से बनेगा सारा, AC circuit containing inductor only,